Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम क्षितिज राय है और आप लोग देख रहे हो Finance With Rai. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के मार्केट एनालिसिस वीडियो के साथ। पहले हम लोग देख लेते हैं Nifty, फिर आते हैं Bank Nifty की तरफ और लास्ट में दो स्टॉक्स भी देखते हैं इंट्राडे ट्रेड्स के लिए। स्टॉक्स ढूंढना थोड़ा सा इस समय फिल्टर करना थोड़ा सा आसान नहीं है क्योंकि मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल सिचुएशन में है और थोड़ा सा यहाँ पे कहेंगे कि मतलब कंफ्यूजन में है, यहाँ से रिवर्सल जाना है या और नीचे आना है, तो थोड़ा सा स्टॉक संभल के ट्रेड करना आप लोग। खैर स्टार्ट करते हैं Nifty के साथ। तो Nifty में देखेंगे अभी फिलहाल यहाँ पे हो क्या रहा है कि एक लगातार डाउन साइड में है और एक ट्रेंड को फॉलो कर रही है। डेली में भी ये विजिबल है और वीकली में भी विजिबल है साथ साथ। उसके बाद देखोगे कि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्विंग है जहाँ पे क्लोजिंग नहीं मिली थी हम लोग को पिछले बार जब यहाँ पे आया था रिटेस्ट करने, तो यहाँ पे हम लोग को क्लोजिंग नहीं मिली थी। हर बार यहाँ से रिजेक्शन लिया था और हर बार देखोगे तो यहाँ पे एक विक बनी हुई थी। पिछली बार भी देखेंगे, पिछले वीक भी हम लोग को यहाँ पे क्लोजिंग नहीं मिली थी, बट इस वीक देखेंगे तो ये क्लोजिंग हम लोग को फिलहाल मिली हुई है। बट अभी देखा जाए तो ये डाउन साइड पे है, अभी भी देखा जाए तो डाउन साइड पे है। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे ट्रेंड, मतलब एक पैरेलल चैनल के लोअर साइड वाले ट्रेंड पे एक यहाँ पे सपोर्ट पे है। तो फिलहाल अभी हम लोग को करना क्या होगा और ये चीज़ हम लोग को ऑब्जर्व करनी होगी कि हो सकता है यहाँ पे नेक्स्ट वीक एक अच्छा, मतलब नेक्स्ट वीक मतलब कल एक अच्छा हम लोग को डिप दिखे आने वाले समय में, लेकिन वो थोड़ा सा रिवर्स ले ले। तो क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब देखिए तो लगातार क्योंकि फॉल आया है, तीन हफ्ते से लगातार मार्केट गिर रही है, तो थोड़ा सा यहाँ पे फॉल मतलब थोड़ा सा यहाँ पे रीटेस्टिंग आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि चार पाँच हफ्ते लगातार मार्केट ऐसे नहीं गिरती है, वो एक तो थोड़ा सा होल्ड करेगी फिर थोड़ा सा ऊपर जाएगी जब तक एकदम सिचुएशन खराब ना हो जाए। तो यहाँ पे देखेंगे हो सकता है थोड़ा सा आप लोग को डिप दिखे, लेकिन डिप देखने के बाद थोड़ा सा हो सकता है यहाँ पे एक आप लोग को दोबारा रिवर्सल मिले। तो रिवर्सल की तैयारी यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। ऑल्दो अगर इसके नीचे होल्ड करता है तो थोड़ा सा आराम आराम से नीचे सेल करेंगे। क्वांटिटी अब हम लोग को छोटी करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा वॉलेटाइल हो सकती है मार्केट, थोड़ा सा पैसा हम लोग से दोबारा ले सकती है। तो यहाँ पे हम लोग को सिचुएशन ऐसी है कि थोड़ा सा संभल संभल के हम लोग को ट्रेड करना है। ज़बरदस्ती अगर मार्केट में समय ट्रेड करेंगे तो हमारी ट्रेड गलत जा सकती है और पैसा हम गंवा सकते हैं। तो इस सिचुएशन के आसपास आप लोग थोड़ा सा सतर्क हो जाया करो, खासकर कि उस एरिया में जहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल हो और जहाँ से ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट मिलता है। हमेशा ही हम कहते हैं कि जब ऐसे सिचुएशन में हम लोग को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है तो थोड़ी सी मार्केट वॉलेटाइल हो जाती है, उसकी टेंडेंसी होती है ताकि जो वीक हैंड्स हों और जो कमज़ोर रिटेलर्स हों वो कम से कम यहाँ से पैसा ना ले पाएँ और उल्टा यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशंस और बड़े प्लेयर को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को आराम से ट्रेड करना है, क्वांटिटी छोटी रखनी है, थोड़ा सा देख संभल के करेंगे। अगर यहाँ से रिवर्सल मिलता है तो हम लोग यहाँ पे अच्छे पैसे कमा सकते हैं और एक अच्छा हम लोग के पास मौका मिल सकता है। और अगर नीचे साइड जाती है, कंटिन्यू करती है, तो उसमें हम लोग को थोड़ा सा संभल के रहना पड़ेगा। और यहाँ पे देखा जाए तो फिलहाल डेली चार्ट पे भी ऐसा ही कुछ यहाँ पे सीन मिल रहा है। यहाँ पे देखेंगे मार्केट नीचे आके एक बार टेस्ट करके दोबारा यहाँ पे नीचे आ रही है, तो डेली में थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग को ठीक दिख रहा है। डेली में भी देखो देखा जाए तो हम लोग को अगर शॉर्ट करना है मार्केट तो इन वाले लेवल्स के नीचे अगर क्लोजिंग मिलता है तभी हम लोग यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक। अगर इनके नीचे कंटिन्यू करती है तो यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे अगर इसके नीचे कंटिन्यू करती है तो फर्दर डाउन साइड हम लोग कंटिन्यू कर सकते हैं। टारगेट्स होंगे हमारे सत यहाँ पे sixteen thousand seven hundred, sixteen thousand eight hundred कर लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे पिछली बार भी, भी देखा जाए तो मार्केट वहाँ पे एक बार कदम रख चुकी है। 16,800 पे मार्केट अभी आई थी, यहाँ पे एक भी देख सकते हो। तो नेक्स्ट टारगेट हमारा 16,800 के आसपास हो सकता है। 15 मिनट पे करेक्ट कर लेते हैं एक बार यहाँ पे आके। बार बार यहाँ पे डेली में थोड़ा सा क्योंकि जूम्ड आउट होता है तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्यूरेट लेवल निकालना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे देखा जाए डाउन साइड अगर कंटिन्यू करती है, लेकिन उसके लिए भी थोड़ा सा इसको पुल बैक लेके कल के दिन यहाँ पे अगर पुल बैक लेके कंसोलिडेट करके, जैसे यहाँ पे मार्केट जब नीचे आई थी, ये वाले दिन यहाँ पे देखेंगे मार्केट नीचे आई थी, हम लोग कंटिन्यूएशन में तभी शॉर्ट किए थे जब यहाँ पे एक बार कंसोलिडेट कर लिया और इसको ब्रेक किया, ठीक। तो वही चीज़ आप लोग कल से, कल भी आपसे हम यही चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि थोड़ा सा वेट करके यहाँ पे फिर ही यहाँ पे मार्केट शॉर्ट करें, नहीं तो थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हो कल के दिन भी, क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल रह सकती है। क्यों वॉलेटाइल रह सकती है? सिचुएशन बहुत सिंपल है। यहाँ पे देखो मार्केट जब नीचे गिर रही थी, किसी की तरफ, किसी भी तरह की यहाँ पे रीटेस्टिंग नहीं हुई है, डायरेक्ट एक वन साइडेड यहाँ पे फॉल मिला है। तो जब वन साइडेड फॉल मिलता है तो थोड़ा सा यहाँ पे नेक्स्ट डे यहाँ पे वॉलेटिलिटी बन जाती है। अब यहाँ पे एक बार एसजीएक्स Nifty भी देख लेते हैं, हो सकता है थोड़ा सा आप लोगों को क्लैरिटी मिल जाए। तो यहाँ पे देखोगे ऑलरेडी 118 पॉइंट का पुल बैक ले चुका है। तो अगर गैप अप के सिनेरियो देखा जाए, अगर बनता है 118 पॉइंट 100 पॉइंट्स के ऊपर बनता है, तो यहाँ पे बाइंग करने का सिनेरियो भी बन सकता है। ऑल्दो अगर इस सिचुएशन में गैप अप खुलता है तो थोड़ा सा पुल बैक भी आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, लेकिन अगर पुल बैक नहीं मिलता है, पहली दो कैंडल लगातार ग्रीन बन जाती हैं, तो पहली कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस लगा के फिर आप लोग ये वाले लेवल्स का टारगेट ले सकते हो। ऑल्दो अगर देखा जाए तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, तो उसको ग्रीन से नहीं मार्क कर रहे हैं हम, जरा उससे कर दे रहे हैं। अगर हम लोग को बाइंग करनी भी है प्रॉपर तो इन लेवल्स के ऊपर हम लोग आराम से कर सकते हैं। एग्जैक्ट लेवल्स भी देख लेते हैं, ऑल्दो यहाँ पे आसपास ही खुलता है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट लेवल तो नहीं मिलते हैं। 17,030 के आसपास है, तो मान लेते हैं कि 17,000 के आसपास वाले लेवल पे खुलेगा। इसके बाद अगर यहाँ पे खुल के फिर आराम से अगर कंसोलिडेट करके ऊपर जाता है तो फिर हम लोग एक अच्छा ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑल्दो अगर डायरेक्ट ऊपर चला जाता है तो बहुत अच्छी ट्रेड हम लोग को या लंबी ट्रेड नहीं मिलेगी। अगर यहाँ पे कंसोलिडेट करके फॉर एग्जांपल मानते हैं कि यहाँ पे आता है, कंसोलिडेट करता है तो ऊपर जाता है, तो उसके बाद यहाँ पे एक हम लोग देख सकते हैं कि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बन रहा होगा। भले ही गैप अप खुल जाए, लेकिन अगर फिर लाइन चार्ट खोलोगे तो ये तो कनेक्टेड ही रहेगा ना, वो अलग थोड़ा ना होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक अगर थोड़ा सा पुल बैक लेके ऊपर जाता है तो फिर यहाँ से हम लोग बाइंग भी कर सकते हैं, एक अच्छा टारगेट हम लोग को यहाँ वाले लेवल्स में मिल सकता है। तो मतलब बेसिक कंक्लूजन आप लोग ये निकाल सकते हो, कल इधर साइड जा सकती है मार्केट, बट एक यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद। और बाइंग साइड थोड़ा सा ज़्यादा इस समय हम लोग को वेट रहेगा, क्योंकि 3 हफ्ते ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग को पुल बैक मिल चुका है। मार्केट अभी वॉलेटाइल रहेगी तो थोड़ा सा अपना पैसा आराम से डालना मार्केट के अंदर, बहुत ज़्यादा मतलब वो मत करना। अब बैंक Nifty की तरफ देखोगे तो bank Nifty already volatile zone के अंदर आ गई, क्योंकि यहाँ पे देखो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि यहाँ से नीचे जाए या ऊपर जाए। उसके बाद देखोगे यहाँ पे वीकली चार्ट पे ही देख रहे हैं अभी हम लोग, वीकली चार्ट में देखोगे तो यहाँ पे एक इंडिसाइसिव कैंडल बनी है। अगर यहाँ से आप लोग देखो ग्रीन कैंडल बन जाती है नेक्स्ट वीक, यहाँ पे इस वाले लेवल पे देखो एक ग्रीन कैंडल बन जाती है नेक्स्ट वीक, तो थोड़ा सा छोटा सा रिवर्सल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा रिवर्सल प्लान करने के बाद देखो मार्केट अब थोड़ा सा मतलब जितनी भी बैड न्यूज़ आ रही है उसको थोड़ा सा मतलब स्टमक करके थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रही है लगातार। तो थोड़ा सा एक शॉर्ट टर्म के लिए हम लोग यहाँ पे पुल बैक देख सकते हैं। ऑल्दो ये नहीं कह रहे कि मार्केट एकदम ही भाग जाएगी, लेकिन थोड़ा छोटा सा एक पुल बैक हम लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उस केस के अंदर आप लोग देखोगे कि bank Nifty थोड़ा सा 41,600 500 वाले लेवल्स पे आ सकता है अगर पुल बैक लेने की कोशिश किया तो। बाकी एक बार डेली पे भी देख लेते हैं अगर कुछ हो रहा हो तो। डेली में देखेंगे तो जैसा हम लोग पिछले बार यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे, मतलब तीन चार दिन पहले, यहाँ मार्केट नीचे आई है तो थोड़ा सा पुल बैक लेने के बाद अगर डाउन साइड कंटिन्यू करना है तो करेगी, नहीं तो फिलहाल अभी देखा जाए तो यहाँ पे नहीं गिरेगी। तो वही चीज़ हुआ था, मतलब बेसिकली आप लोग को जितनी बार हमने यहाँ बताया है कि थोड़ा सा ऊपर जा सकता है नीचे जाएगा, तो वैसा ही हुआ। अगर आप लोग सारी मार्केट एनालिसिस वाली वीडियो देख रहे हो तो आप लोग को ज़रूर काम आ रहा होगा फिलहाल। तो यहाँ पे देखा जाए सिमिलरली यहाँ पे एक थोड़ा सा यहाँ पे एक रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लेकर नीचे आया। यहाँ पे हम लोग को शॉर्ट तभी करेंगे जब मार्केट इन वाले लेवल्स के नीचे आ जाती है, उससे पहले शॉर्ट करने को कोई खास फायदा बनता नहीं है। और इस स्पेस में देखेंगे बहुत ज़्यादा जगह है नहीं हमारे पास। एक चीज़ और यार, यहाँ पे थोड़ा सा टैक्सेस वैक्सेस बढ़ा दिए गए हैं, और अगर इसको लेमैन लैंग्वेज में समझो तो अब हम लोग 1.7 पॉइंट्स ज़्यादा कैप्चर करने पड़ेंगे Nifty के अंदर ताकि प्रॉफिट में बने रहें। अब हम लोग मतलब बढ़ा दिया गया है, कुछ ऐसा ही था, Zerodha का पोस्ट आया हुआ था, देख रहे थे, कुछ ऐसे ही 1.7 पॉइंट लिखा था कि एक्स्ट्रा कवर करना पड़ेगा ताकि आप अपनी ब्रोकरेज कवर कर पाओ। तो थोड़ा सा एस टी टी बढ़ाया गया है एक्चुअली में, तो थोड़ा सा यहाँ पे बार बार यहाँ पे बढ़ाएंगे तो प्रॉब्लमेटिक है। अच्छे से ट्रेड करने दिया जाए तो मज़ा आएगी, नहीं तो कितना ज़्यादा लिया जाएगा भाई, वैसे भी उतना ज़्यादा लगता है चार्जेस, तो आराम से ट्रेड करना है, वैसे भी पैसे ज़्यादा लग रहे हैं। तो यहाँ पे देखो रिवर्सल के चांसेस इसलिए भी बनते हैं क्योंकि यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न बनने की चांसेस हैं। तो अगर डब्लू पैटर्न बन जाता है तो नेक्स्ट टारगेट आप लोग यहाँ पे 41,500 600 वाले लेवल्स देख सकते हो, जैसे हमने बोला भी वीकली चार्ट पे, तो यहाँ पे वो भी आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। और इसके साथ साथ देखा जाए 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आते हैं, 15 मिनट पे एग्जैक्ट लेवल्स मार्क कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे bank Nifty में ये लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ऑल्दो थोड़ा सा यहाँ पे हौच पौच हो गई है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे देखो तो वॉलेटिलिटी बनी हुई है, काफ़ी ज़्यादा उसमें गुचुड़ पुचुड़ हुई है, तो थोड़ा सा आपको ट्रेड करने में bank Nifty प्रॉब्लम हो सकती है। Bank Nifty थोड़ा कम मूव कर रही है आजकल कंपैरेटिवली। और उसके बाद देखो अगर हम लोग को प्रॉपरली यहाँ पे बाइंग करनी है तो इन वाले लेवल्स के ऊपर करेंगे। सेम जैसे Nifty है वैसे bank Nifty भी अगर इन लेवल्स पे कंसोलिडेट करके ऊपर जाती है तो हम लोग को बेटर मूव मिल सकता है। फिर टारगेट हम लोग इन वाले लेवल्स के ले सकते हैं, अगर इसको क्लियर कर लेता है तो नेक्स्ट टारगेट हम लोग इन वाले लेवल्स के होंगे। और फिर नेक्स्ट टारगेट आप लोग जानते हो यहाँ पे खुद ही, आप लोग नेक्स्ट टारगेट 40,600 का लोगे और उसके बाद देखा जाएगा। अभी यहाँ पे कल तक का टारगेट तो हम लोग यहाँ तक का लेंगे, ठीक। डाउन साइड कंटिन्यू करता है तो थोड़ा सा अवॉइड करेंगे ट्रेड करना, ऑल्दो ये लेवल्स पे जाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लेगी bank Nifty जिस तरह से यहाँ पे बनी हुई है, लेकिन अगर कंसोलिडेट करके जाएगी तभी हम यहाँ पे बाइंग करेंगे। क्यों नहीं बाय करेंगे, मतलब क्यों नहीं यहाँ पे पुट खरीदेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग को पुट खरीदना होगा तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा लगा के इन वाले लेवल्स पे लगाना होगा। अगर छोटा लगा भी देते हैं इन वाले लेवल्स पे तो मार्केट खुलते ही वॉलेटाइल हो जाएगी। जैसे कि थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हो एस ऊपर है तो थोड़ा सा वॉलेटाइल होने के बाद ये स्टॉप लॉस मेरा बहुत ही ईजिली हिट हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई फायदा नहीं है बाय करने का। ये चीज़ हमेशा समझाते हैं कि मार्केट जब लगातार नीचे आती है तो उस समय कोई फायदा होता ही नहीं है बाइंग, मार्केट खुलते बाय करने का। वेट कर लो, आराम से सो के उठो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब सो के उठ जाना, नहीं तो पता चला ट्रेड वेड छूट गई, लेकिन फिर भी एक उससे बता रहे हैं।
आराम से मतलब देखना, ग्यारह बारह बजे दस बजे आराम से ट्रेड मिलेगी तो लेना। अब यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर देखेंगे स्टॉक्स के अंदर, तो यहाँ पे एक एम पैटर्न बनाते हुए आप लोग को दिख जाएगा। तो यहाँ पे अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोग एक सेल कर सकते हो। ऑल्दो मार्केट अगर कल रिवर्सल लेती है तो उस केस के अंदर इसको अवॉइड कर देना। अगर ट्रेड करनी है अपसाइड तो वेट करेंगे हम लोग इन वाले लेवल्स का ब्रेक करने का। ऑल्दो यहाँ पे स्टॉप लॉस बहुत छोटा लेना होगा, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे होता क्या है कि बार बार यहाँ से ऊपर जाके नीचे आ जाता है, फिर कंसोलिडेशन जोन में फंस जाएगा और आप लोग का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो स्टॉप लॉस छोटा लेना, बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस मत लेना। मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम लॉस जो लेना होगा वो एक लॉट के अंदर पंद्रह से दो हज़ार से ज़्यादा मत लेना स्टॉक्स अगर ट्रेड करते हो तो। स्टॉक्स ट्रेड करने वाले यूजुअली मतलब उन लोगों के लिए नहीं है जो Nifty bank Nifty कर रहे हैं। स्टॉक्स के एक लॉट सोलह सत्रह हज़ार के भी मिलते हैं, बैंकिंग सेक्टर के और महंगे मिलते हैं, तो इसलिए लॉस और प्रॉफिट दोनों ही बड़ा होता है क्योंकि अमाउंट हमारा ज़्यादा जा रहा है। अगला स्टॉक देखेंगे भारतीय एयरटेल। भारतीय एयरटेल देखेंगे, पिछले बार भी हम लोगों ने लिया था बट वहाँ पे हम लोगों को किसी भी तरह का टारगेट नहीं मिला। इनफैक्ट देखिए तो किसी भी तरह की अच्छी क्लोजिंग भी नहीं मिली थी। डाउन साइड एक हम लोग ट्रेड लेने की कोशिश जरूर की होंगे कुछ लोग यहाँ पे, लेकिन वहाँ पे भी देखोगे तो स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा उन लोगों का। सेम चीज़ है यहाँ पे फिलहाल अभी देखा जाए तो डाउन साइड के लिए अभी रहने देते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस बची नहीं है। अप साइड की बात करते हैं, अप साइड अगर यहाँ पे इन लेवल्स के ऊपर जाती है, खास करके इन वाले लेवल्स का ब्रेक करने का वेट कर लेना क्योंकि ये थोड़े से खतरनाक चीज़ें होती हैं। तो इन वाले लेवल्स को ब्रेक करने के बाद यहाँ पे हम लोग अपसाइड के टारगेट्स दे सकते हैं। पहला टारगेट 772 का, दूसरा टारगेट 777.95 का होगा। डाउन साइड के लिए अभी फिलहाल अभी अवॉइड कर रहे हैं इसको, इसको रखेंगे अपसाइड के लिए। हिंदुस्तान यूनिलीवर अच्छा टारगेट मिल सकता है डाउन साइड अगर कंटिन्यू करती है मार्केट तो। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.